हेलो बच्चों, द Beautiful Mind class में स्वागत है आप सभी का। तो पिछले क्लास में हम पढ़े हैं प्रॉपर्टीज ऑफ होल नंबर, यानी कि होल नंबर का प्रॉपर्टीज। तो उसमें क्या है कि फर्स्ट प्रॉपर्टीज पढ़ लिए थे क्लोज, क्लोजर प्रॉपर्टीज। अब क्या है, commutativity of addition and multiplication. उसमें भी क्या हुआ था, सिर्फ एडिशन और multiplication ही था। क्या था, एडिशन एंड multiplication, ना कि सब्ट्रैक्शन और डिवीज़न। तो आइए देखते हैं इसका एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं commutativity of addition and multiplication. तो जैसे देख लीजिए कि ए प्लस बी रहे या बी प्लस ए, क्या होगा, A plus B equal to B plus A, दोनों को ऐड करेंगे तो सेम आ जाएगा। अब यहाँ पे कोई डिजिट रखिए, फोर प्लस थ्री, ए की जगह पे फोर है और बी की जगह पे थ्री है। तो यहाँ क्या करेंगे, इसका स्थान चेंज कर देंगे, क्योंकि ए के स्थान पे बी आ गया और बी के स्थान पे ए आ गया है। तो थ्री आ जाएगा फर्स्ट में और लास्ट में आ जाएगा फोर। तो थ्री और फोर को ऐड करेंगे तो कितना होगा, सेवन इक्वल टू सेवन। तो ये किसका हो गया, कम्यूटेटिव ऑफ एडिशन। क्या हो गया, ये तो हो गया एडिशन का। अब देखिए multiplication का, तो multiplication में क्या हो जाएगा, A into B equal to B into A, क्या होगा, A B equal to B A. अब यहाँ पे क्या करेंगे कि कोई डिजिट रख के देखेंगे, five into four equal to five A के स्थान पे है और फोर बी के स्थान पे, तो सॉरी फोर इंटू फाइव, तो five into four equal to twenty, equal to four into five equal to twenty. क्या देखने को मिल रहा है कि A into B equal to B into A दोनों सेम आ रहा है। क्या हो रहा है, दोनों सेम आ रहा है। लेकिन ये जो है सब्ट्रैक्शन एंड डिवीजन पे अप्लाई नहीं करेगा। देख लीजिए सब्ट्रैक्शन अगर four minus three equal to three minus four करते हैं तो फोर माइनस थ्री यानी कि कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। यही अगर थ्री माइनस फोर यानी कि फोर में से थ्री को माइनस करना है तो क्या होगा, माइनस वन। दोनों सेम नहीं है।
ये हो गया वन और ये हो गया माइनस वन, ये हो गया होल नंबर में और ये हो गया इंटीजर में। यही अगर इसका डिवीज़न का देख लीजिए, सिक्स बाई टू क्या है, six by two equal to two by six करते हैं। तो अगर सिक्स में जो है टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। लेकिन सिक्स से टू में डिवाइड करेंगे तो पॉइंट में हो जाएगा, इसलिए दोनों इक्वल नहीं होगा। यही अगर six by two equal to six by two होता तो दोनों इक्वल हो जाता। लेकिन यहाँ क्या है, A into B equal to B into A, तो यहाँ भी वही अप्लाई होगा कि A divided B equal to B divided A, तो क्या हो जाएगा, नॉट इक्वल। तो ये तो था commutativity of addition and multiplication. अब इसका थर्ड प्रॉपर्टीज देखेंगे। प्रॉपर्टीज थर्ड, थर्ड प्रॉपर्टीज में क्या है, associativity of addition and multiplication. Of addition and multiplication. तो इसका क्या हो जाएगा, यहाँ भी क्या देखने को मिल रहा है कि सिर्फ एडिशन और multiplication है, ना कि सब्ट्रैक्शन और डिवीजन। तो आइए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे a plus B sorry C होगा, ए प्लस बी को ब्रैकेट में रखिए, प्लस सी को बाहर कीजिए, या ए को बाहर कीजिए, बी प्लस सी को ब्रैकेट में रखिए। तो दोनों तरफ अगर एडिशन करेंगे तो क्या होगा, सेम आएगा। तो आइए देखते हैं डिजिट रख करके। फोर मान के चलिए ए फोर है, बी सिक्स है और सी फाइव है। अब क्या करना है कि यही डिजिट सेम इस साइड भी बैठा देना है। तो कि ए कितना था, फोर प्लस बी कितना था, सिक्स प्लस सी कितना था, फाइव।
तो six plus sorry four plus six is equal to ten plus five is equal to fifteen, कितना आ गया? फिफ्टीन। और यहाँ four plus six plus five is equal to eleven, तो eleven plus four is equal to fifteen. क्या देखने को मिल रहा है कि दोनों तरफ सेम है। क्या है? दोनों तरफ सेम है। तो ये तो हो गया एडिशन के लिए। किसका हो गया? एडिशन के लिए। अब देखते हैं multiplication के लिए। तो multiplication के लिए क्या हो जाएगा? A into B into C is equal to A into B into C, यानी कि A into B into C equal to A into B into C, यानी कि दोनों सेम आएगा। तो आइए इसका भी डिजिट दर्शा के देखते हैं। तो six into five into three, क्या है? ए के स्थान पे सिक्स को रखे हैं, बी के स्थान पे फाइव रखे हैं और सी के स्थान पे थ्री रखे हैं। तो ए इंटू बी कोष्ट में है और राइट साइड में जो है ए, ए बाहर है और बी इंटू सी कोष्ट के अंदर है। तो अब ए के स्थान पे six into five into three, तो क्या हो जाएगा? Six into five thirty into three equal to six into five into three equal to fifteen. अब थर्टीन और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? नाइन्टी। और सिक्स इंटू फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया? नाइन्टी। यानी कि दोनों सेम है। क्या है? दोनों सेम है। लेकिन ये नियम जो है सिर्फ एडिशन और multiplication के लिए है, ना कि सब्ट्रैक्शन और डिवीज़न के लिए। अब इसका देखेंगे प्रॉपर्टीज थर्ड सॉरी फोर्थ। तो आइए देखते हैं कि प्रॉपर्टीज फोर्थ में क्या है। तो फोर्थ में क्या हो जाएगा? Distributivity of multiplication over addition.
क्या है? Distributivity of multiplication over addition. इससे पहले क्या होता था कि एडिशन अलग होता था और multiplication अलग होता था, लेकिन इसमें क्या है कि दोनों साथ करना है। तो एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, A into B plus C. तो इसको क्या कर सक करते हैं हम लोग कि बी और सी को ऐड कर लेते हैं, उसके बाद मल्टीप्लाई कर देते हैं। लेकिन इसमें क्या करना होगा, पहले ए को बी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिर ए को सी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, ए इंटू बी प्लस, क्योंकि बी प्लस सी के बीच में प्लस का चिन्ह दिया हुआ है, क्या है, प्लस का चिन्ह दिया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे प्लस हो जाएगा। अब क्या होगा, ए इंटू सी, क्या हो गया, ए इंटू सी। तो आइए देखते हैं कि कोई डिजिट बैठा करके दोनों इक्वल आता है कि नहीं। तो ए के स्थान पे टू रखती है और बी के स्थान पे थ्री और सी के स्थान पे फाइव रखती है। अब इसको ऐसे अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना हो जाएगा, फाइव और थ्री को ऐड करेंगे तो एट हो जाएगा, eight into two is equal to sixteen, कितना आ जाएगा, सिक्सटीन। लेकिन हमें ऐसे करना नहीं, कैसे करना है, टू को पहले थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, two into three plus two into five, तो कितना आ गया, six plus fifteen, sorry six plus ten equal to sixteen.